बुलेटिन की हम शुरुआत करते हैं एक बड़ी खबर के साथ। देश की राजधानी दिल्ली इन दिनों पुलिस पुलिस ही सबसे ज्यादा यहाँ पे असुरक्षित है। कभी कोई दिल्ली पुलिस के जवान पर कार चढ़ाने की कोशिश करता है तो कभी कोई उन पर हमला कर देता है। और इस बार तो दिल्ली में पुलिस वाले को एक कार चालक बोनट पर घसीटता हुआ ले गया। ट्रैफिक नियमों के उल्लंघन पर पुलिस वाले कार रोकने की कोशिश कर रहा था, तभी कार चालक कांस्टेबल को बोनट पर घसीटता हुआ ले गया। चालक कार को लहराकर पुलिसकर्मी को पटकने की कोशिश की, जिसमें पुलिसकर्मी सड़क पर गिर गए और इसके बाद कार चालक मौके से फरार हो गया। मामला धौला कुआँ इलाके का है। इसके बाद पुलिस ने आरोपी कार चालक के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। आरोपी का नाम शुभम बताया जा रहा है। कार चालक ने ट्रैफिक पुलिस को जिस तरह से आ, सड़क पर पटका है, इससे वह किसी अन्य वाहन की चपेट में आ सकते थे। ऐसे में उसकी जान खतरे में भी पड़ गई थी। तो दिल्ली से ये दिल दहला देने वाली तस्वीर सामने आई है। ये फुटेज हम आपको दिखा रहे हैं। पुलिस वाले को कुचलने की यहाँ पे कोशिश इस शख्स ने की है। बोनट पर घसीटता हुआ ये चालक ले गया। कार रोकने की कोशिश ये जवान कर रहा था, लेकिन जो चालक है वो घसीटता हुआ बोनट पर उसे ले गया। बोनट से सड़क पर पुलिसकर्मी गिरा और बाल बाल उसकी जान बची है। तो देश की राजधानी दिल्ली इन दिनों जिस तरीके से पुलिस ही यहाँ पे सबसे ज्यादा असुरक्षित है। कभी कोई दिल्ली पुलिस के जवान पर कार चढ़ाने की कोशिश करता है तो कभी कोई उन पर हमला, और ये ताजा मामला सामने आया है।